गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं ARCHANA SINGH, Khernagar municipal secondary English school Bandra से। आज के इस ऑनलाइन सेशन में हम पेपर पैटर्न की यात्रा को आगे बढ़ाते हुए पद विभाग की ओर बढ़ेंगे और जानेंगे पद विभाग से संबंधित प्रश्न पत्रिका प्रारूप के बारे में। आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे कि कल के लेक्चर में हमने अब तक क्या देखा। पेपर पैटर्न की शुरुआत हमने कल की थी। कल हमने गद्य विभाग के बारे में जानकारी ली थी। उसके पहले पेपर पैटर्न में कुल कितने सेक्शन होते हैं उसके बारे में भी हमने जानकारी ली थी। हिंदी का जो क्वेश्चन पेपर 80 मार्क्स का आता है वो टोटल 5 सेक्शन में डिवाइड होते हैं। उसके 5 विभाग होते हैं और हर एक विभाग के लिए कुछ अंक निश्चित किए गए हैं। हमने उन सब के बारे में जानकारी ली थी। जैसे कि हमने देखा था गद्य विभाग 20 अंकों के लिए पूछा जाता है, पद्य विभाग 12 अंक के लिए आते हैं, पूरक पठन 8 अंक के लिए पूछे जाते हैं, व्याकरण 14 अंकों के लिए पूछे जाते हैं और इसके साथ ही रचना विभाग कुल 26 अंक के लिए पूछे जाते हैं। इस तरह हमारा पूरा पेपर 80 मार्क्स का होता है, 80 अंकों के लिए पूछा जाता है। कल हमने गद्य विभाग के बारे में जानकारी ली थी। गद्य विभाग में हमने देखा था दो पठित गद्यांश पूछे जाते हैं, एक अपठित गद्यांश पूछा जाता है। जो दो पठित गद्यांश होते हैं वो 8-8 अंकों के लिए होता है। एक पठित गद्यांश में मतलब जो सीन पैसेज होता है जो कि टोटल 8 अंक के लिए आता है, उसमें 4 तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 4 घटक होते हैं और 4 ही घटक दो-दो मार्क्स कैरी करते हैं और इस तरह से टोटल 8 अंक हो जाते हैं। ये 4 घटकों के बारे में हमने कल विस्तार में जानकारी हासिल की थी। पहला घटक होता है संजाल पूर्ण कीजिए या आकृति पूर्ण कीजिए, 2 अंक के लिए। दूसरा घटक होता है आकलन कृति, ये भी 2 अंकों के लिए होता है। तीसरी कृति हमने देखी थी, या तीसरा जो घटक होता है वो शब्द संपदा व्याकरण से संबंधित होता है, 2 अंक के लिए। और चौथा जो होता है वो अभिव्यक्ति स्वमत, ये चौथा घटक होता है 2 अंक के लिए। इस तरह टोटल कितने हो गए, 8 अंक। ऐसा ही एक और पठित गद्यांश आएगा, कहने का मतलब है 2 पठित गद्यांश पूछे जाते हैं 8-8 अंक के लिए, तो 8-8 16 अंक हो गए। कल हमने इसके बारे में विस्तृत जानकारी ली थी कि संजाल किस तरह से पूछे जाते हैं या आकलन कृति में किस-किस प्रकार के किस-किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, शब्द संपदा में क्या-क्या जानना जरूरी होता है, किससे संबंधित सवाल पूछे जाते हैं और अभिव्यक्ति या स्वमत लिखते समय क्या लिखना चाहिए, क्या नहीं लिखना चाहिए, इसके बारे में हमने कल चर्चा की थी। आज हम गद्य विभाग के तीसरे पार्ट में मतलब अपठित गद्यांश के बारे में जानकारी लेंगे और उससे ही आज के सेशन की शुरुआत करते हैं।
गद्य विभाग में जो तीसरा पार्ट होता है, दो पठित गद्यांश के अलावा एक और पार्ट होता है, उसे कहते हैं अपठित गद्यांश, अनसीन पैसेज जिसे कहा जाता है। अनसीन पैसेज चार मार्क के लिए होता है, अपठित गद्यांश चार अंकों के लिए पूछा जाता है। अपठित गद्यांश का अर्थ होता है ऐसा पाठ, ऐसा गद्य या ऐसा पैराग्राफ जो हमारी टेक्स्ट बुक में नहीं है, ठीक है, या फिर हमने नहीं पढ़ा हुआ हो, उसे अपठित गद्यांश कहते हैं। ये केवल चार अंकों के लिए पूछा जाता है। इसमें भी दो घटक होते हैं चार अंक के लिए, मतलब दो घटक दो दो अंक के लिए होता है तो टोटल चार हो जाते हैं। पहला जो घटक होता है वो होता है संजाल पूर्ण कीजिए या आकृति पूर्ण कीजिए दो अंक के लिए। सेम ऐसे ही जैसे गद्य विभाग के पठित गद्यांश में होता है, संजाल पूर्ण कीजिए या आकृति पूर्ण कीजिए दो अंक के लिए होता है। इसके बाद जो दूसरा घटक पूछा जाता है वो होता है अभिव्यक्ति या स्वमत दो अंक के लिए। इस तरह के अपठित गद्यांश में इस तरह के जो पैराग्राफ आते हैं उसमें आपको व्याकरण के प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं और आकलन कृति भी नहीं होता है। इसमें संजाल होता है, आकृति पूर्ण कीजिए हो जाता है या फिर अभिव्यक्ति या स्वमत होता है। बहुत ही इजी होता है क्योंकि ये अपठित गद्यांश होता है, इसके लिए इसका पैराग्राफ जो दिया जाता है, जो गद्यांश दिया जाता है वो बहुत इजी होता है। हाँ, लेकिन इसमें भी थोड़ा सेंस अपना रखना, जागरूक रखना ही होगा, उसके बाद ही हम आंसर कर सकते हैं। क्योंकि पैसेज ये ऐसा देखा गया है कि जब भी पैसेज इजी आता है तो उसके ऊपर जो सवाल पूछे जाते हैं वो थोड़े से ट्रिकी हो जाते हैं, तो वो या फिर अगर पैसेज बहुत डिफिकल्ट है तो उसके ऊपर पूछे जाने वाले जो प्रश्न है वो आसान होते हैं। तो इस तरह से क्राइटेरिया होती है पेपर जब सेट किया जाता है तब। अपठित गद्यांश के लिए कुल चार अंक होते हैं। अपठित गद्यांश का जो प्रश्न होता है वो इस तरह से पूछा जाता है, निम्नलिखित अपठित गद्यांश पढ़कर दी गई सूचना के अनुसार कृतियां कीजिए। मतलब जो नीचे दिया गया अपठित गद्यांश है उसे पढ़िए और एज पर इंस्ट्रक्शन, जो भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है उसके अनुसार कृतियां कीजिए, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक पैराग्राफ लिया है, ये पैराग्राफ आपकी टेक्स्ट बुक से नहीं है, बाहर से है। मैं पहले ये पैराग्राफ पढ़ती हूँ। हमारे जीवन में पर्वों का अत्यधिक महत्व है। इन पर्वों, उत्सवों एवं त्योहारों से हमारे नीरस जीवन में सरलता, उल्लास, उत्साह एवं आनंद की वृद्धि होती है। यदि ये पर्व समय-समय पर हमारे जीवन की रिक्तता को ना भरें तो जरा सोचिए हमारा जीवन कितना सूना सूना तथा नीरस लगेगा। ये पर्व अनेक प्रकार के होते हैं, धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, जातिगत, स्थानीय तथा राष्ट्रीय।
होली, दीपावली, दशहरा, रक्षाबंधन, ईद, क्रिसमस आदि ऐसे त्यौहार धर्म विशेष से हैं। वैशाखी, पोंगल, ओणम, बसंत पंचमी आदि पर्वों का संबंध एक स्थान विशेष की संस्कृति से है। इसके अतिरिक्त हमारे जीवन में कुछ पर्व ऐसे भी हैं जिनका संबंध किसी जाति, धर्म, संप्रदाय, क्षेत्र अथवा वर्ग से नहीं होता है। इनका संबंध संपूर्ण राष्ट्र से है। ये पर्व राष्ट्रीय दिवस के नामों से जाने जाते हैं। हमारे राष्ट्रीय पर्वों में गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस तथा गांधी जयंती प्रमुख हैं। इनके अतिरिक्त शहीद दिवस, शिक्षक दिवस, बाल दिवस भी इसी श्रेणी में रखे जाते हैं। ये पठित गद्यांश का एक पैराग्राफ मैंने अभी जस्ट रीड किया। इसके ऊपर हम क्वेश्चन देखेंगे, जिस तरह के प्रश्न अपठित गद्यांश में पूछे जाते हैं। जैसा कि हमने डिस्कस किया, पहला प्रश्न होता है संजाल पूर्ण कीजिए। संजाल के ऊपर आधारित पहला प्रश्न होता है। इसमें आइदर आपको क्या किया जा, इसमें क्या दिया जाता है, या तो आपको एक प्रश्न दे दिया जाएगा और उसके ऊपर उसके या तो दो ऑप्शन दे दिए जाएँगे या फिर चार ऑप्शन दिए जाएँगे। मतलब दो पर्याय दिया जाएगा या फिर चार पर्याय दिया जाएगा। अगर आपके दो पर्याय दिए जाते हैं तो वो एक अंक के लिए पूछा जाएगा, अगर उसमें चार पर्याय दिए जाते हैं तो वो दो अंक के लिए पूछा जाता है। यहाँ पर मैंने एक प्रश्न लिया है, पर्वों के विभिन्न प्रकार या पर्व के विभिन्न प्रकार, ठीक है, ये प्रश्न है। तो नॉर्मली क्या हो जाता है, बच्चे यहाँ पे गलती कैसे कर देते हैं, जैसे कि अभी हमने ये पैराग्राफ देखा तो बहुत इजी है, इसमें कुछ अलग से समझने जैसा कुछ नहीं है, इंफॉर्मेटिव पैसेज है, सिर्फ इंफॉर्मेशन दी गई है। तो ऐसा पैसेज जब बच्चे देखते हैं तो वो उसे बहुत लाइटली ले लेते हैं और यहाँ पे ही गलती करते हैं। यहाँ पर पूछा गया है पर्व के विभिन्न प्रकार, और हमें पता है कि होली, दीपावली, दशहरा ये सारे हमारे पर्व हैं, मतलब त्योहार हैं, ये सारी चीजें हम सेलिब्रेट करते हैं। और यहाँ पर इस पैराग्राफ में होली, दीपावली, दशहरा, रक्षाबंधन इसका नाम मेंशन भी किया गया है। तो बच्चों की गलती क्या हो जाती है, जब पर्व के विभिन्न प्रकार पूछे गए हैं, ऐसा प्रश्न पूछा जाता है तो हम में से कई लोग होली, दीपावली, दशहरा, रक्षाबंधन लिख लेते हैं, जो कि गलत हो जाता है। यहाँ पे पर्व के विभिन्न इस पैसेज में दिए गए हैं। ये पर्व अनेक प्रकार के होते हैं, धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, जातिगत, स्थानीय तथा राष्ट्रीय। ठीक है, पर्व के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से होते हैं कि पर्व धार्मिक भी हो सकते हैं, सामाजिक भी हो सकते हैं, सांस्कृतिक तरीके से भी पर्व हो सकते हैं, जातिगत पर्व भी हो सकते हैं, राष्ट्रीय पर्व भी हो सकते हैं। ये पर्व के प्रकार हुए। और जो हम होली, दीपावली, दशहरा ये इनकी बातें कर रहे थे, तो ये जो है वो धर्म के आधार पर, मतलब धार्मिक पर्व के प्रकार हुए। तो यहाँ पे पर्व के विभिन्न प्रकार जब पूछे जाएँगे तो उसका उत्तर दीपावली, दीपावली दशहरा ना करके धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और स्थानीय, इस तरह के हमारे त्योहार होंगे। एक मिनट।
इस तरह के ये चार त्योहार इसमें आएँगे। अगर इसकी जगह पर ऐसा पूछा जाता कि धार्मिक त्योहार, धार्मिक पर्व के प्रकार बताइए, ठीक है? अभी हमने इसलिए पर्व के विभिन्न प्रकार पूछा था। अगर इसकी जगह पर प्रश्न ये हो जाए कि धार्मिक पर्व के प्रकार बताइए, तब आप नो डाउट उसमें होली, दीपावली, दशहरा, रक्षाबंधन, ईद, क्रिसमस चार त्योहार लिख सकते हैं, ठीक है? देखिए, इसी पैराग्राफ में से बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। एक प्रश्न अभी जस्ट हमने डिस्कस किया, दूसरा प्रश्न ऐसे भी हो सकता है कि सांस्कृतिक पर्वों के प्रकार, सांस्कृतिक पर्वों के प्रकार। अब यहाँ पर सांस्कृतिक पर्व के बारे में पूछा गया है तो यहाँ पर मेंशन किया गया है वैशाखी, पोंगल, ओणम, बसंत पंचमी आदि पर्वों का संबंध एक स्थान विशेष की संस्कृति से है, इसलिए वो क्या है, सांस्कृतिक पर्व। तो यहाँ पर सांस्कृतिक अगर पर्व पूछा जाएगा तो उसके लिए क्या आएगा, वैशाखी, पोंगल, ओणम और बसंत पंचमी। ठीक है, समझ में आया? मतलब एक ही पैराग्राफ में अलग-अलग तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। बच्चे, कौन से बच्चे गलती करते हैं? जिन्होंने पैसेज पूरा पढ़ा नहीं होता है। बिना पैसेज पढ़े जो बच्चे आंसर करने की कोशिश करते हैं उनके नॉर्मली प्रश्न गलत हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे जो घुमावदार प्रश्न होते हैं इसमें सारे ही जितने भी पर्व, जितने भी नाम दिए गए हैं त्योहार के, सारे त्योहार ही नाम हैं, लेकिन अलग-अलग कैटेगराइज किए गए हैं। कुछ त्योहार जो है वो धार्मिक हैं, कुछ त्यौहार सांस्कृतिक हैं। जैसे ये अभी हम देख रहे हैं ये सांस्कृतिक त्यौहार हैं। इसके पहले जो हमने देखा था वो धार्मिक त्यौहार था, होली, दीपावली, दशहरा, ये सारे धार्मिक त्यौहार थे। इसके अलावा ऐसे भी पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय पर्व के बारे में बताइए या राष्ट्रीय पर्व के नाम लिखिए। तो राष्ट्रीय पर्व में गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस, गांधी जयंती और फिर इन तीनों में से कोई एक ले सकते हैं, शहीद दिवस, शिक्षक दिवस या बाल दिवस। तो इस तरह से हम देखेंगे कि एक ही पैराग्राफ में तीन या चार तरीके का संजाल पूछा जा सकता है, लेकिन उसमें से कोई एक पूछा जाता है। तो जब भी आप पैराग्राफ पढ़ें उसे समझें, क्योंकि आपको यहाँ पे हेडिंग में ही सूचना ही यही दी जाती है कि निम्नलिखित अपठित गद्यांश पढ़कर, मतलब ये एक्सपेक्टेशन की जाती है आपसे कि आप गद्यांश पढ़कर उत्तर लिखेंगे, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी गलतियाँ जो हम नॉर्मली करते हैं और हमें नहीं करनी चाहिए वो इस तरह की हो जाती है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन आता है यहाँ पर स्वमत के लिए। मैंने अपने पहले लेक्चर में, कल के लेक्चर में हमने देखा था कि स्वमत का प्रश्न आइदर पाठ के ऊपर आधारित होता है, मतलब जिस तरीके का पाठ हो उससे रिलेटेड होता है, या फिर जिस तरीके का गद्य हो, मतलब गद्य में जिस जिन बातों का समावेश किया गया हो उसके आधार पर होता है, या जो पैराग्राफ दिया गया है, जो गद्य दिया गया है का प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। ऐसा कब होता है? हेलो।
ऐसा कब होता है? जब सॉरी हमारे पास पठित गद्यांश हो, मतलब ऐसा अगर टेक्स्ट बुक का जो पैराग्राफ दिया गया है तब हो तो ठीक है, लेकिन अपठित गद्यांश के लिए पाठ के आधार पर कोई स्वमत नहीं पूछा जा सकता है, क्योंकि वहां पर हमें केवल एक पैराग्राफ दिया गया रहता है। तो अपठित गद्यांश के लिए जो स्वमत होते हैं वो डिपेंड करता है कि पैराग्राफ में जो आपको जानकारी दी गई है उसके आधार पर हो, या जो जानकारी आपको पैराग्राफ में दी गई है उससे जुड़ा अगर कोई सामाजिक मुद्दा है तो उस पर आधारित स्वमत होता है। यहाँ पर मैंने एक स्वमत लिया है, भारतीय पर्व विविधता में एकता के प्रतीक हैं या भारतीय पर्व विविधता में एकता का प्रतीक है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। ठीक है, इस तरह का प्रश्न यहाँ पर पूछा जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर जैसे हमने स्टार्टिंग में देखा, यहाँ पर लिखा है हमारे जीवन में पर्वों का अत्यधिक महत्व है। अगर ऐसा भी स्वमत आ सकता है कि हमारा जीवन और पर्व या पर्व और हमारा जीवन, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। ठीक है, इन दोनों ही तरह का स्वमत यहाँ पे पूछा जा सकता है। अगर ये टॉपिक दिया गया है कि पर्व, हमारा जीवन और पर्व, अगर ऐसा विषय दिया गया है हमारा जीवन और पर्व, इस विषय पर अपने विचार लिखिए, तो आपको इसमें लिखना होगा कि हमारे जीवन में पर्व का क्या महत्व है, क्या योगदान है। जो भी पर्व, जो भी त्यौहार मनाए जाते हैं, जो भी हम सेलिब्रेशन करते हैं, उससे हमारे जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है। तो हम सभी जानते हैं कि जितने भी त्यौहार हम मनाते हैं उससे हमारे अंदर एक ऊर्जा का संचार होता है। ठीक है, पॉजिटिविटी आती है, सकारात्मक दृष्टिकोण हम अपनाते हैं। जैसे दिवाली, दीपावली हमें मनाना होता है तो दीपावली में हर घर के लोग, हर सारे ही लोग क्या करते हैं, अपने घरों की सफाई करते हैं। ठीक है, सारे ही लोग अपने घरों की सफाई कर रहे होते हैं, इसलिए जो नहीं भी करना चाहते हैं या जो थोड़ा आलस भी दिखाते हैं उन्हें भी लगता है कि सबका घर साफ हो गया तो हमारा भी साफ होना चाहिए, तो वो उस तरीके से भी काम में जुट जाते हैं। फिर उसके बाद उसमें नए नए कपड़े आते हैं, नए कपड़े हम जो पहनते हैं, ये सारी चीजें करते हैं, तो ये हमारे अंदर क्या करता है, एक सकारात्मक दृष्टिकोण लेके आता है। ठीक है, अभी ये जैसे क्रिसमस का त्योहार आने वाला है तो क्रिसमस में कोई जरूरी नहीं है कि सिर्फ क्रिश्चियन परिवार ही, बल्कि बा, बाकी छोटे छोटे बच्चे भी आप देखते होंगे आर्टिफिशियल जो क्रिसमस ट्री लेकर आते हैं, उसे डेकोरेट करते हैं, उसे सजाते हैं। तो इस तरह से सारा जो त्योहार होता है वो हमारे अंदर सकारात्मक दृष्टिकोण लेकर आता है। हम ईद का एग्जाम्पल लें तो ईद में बच्चों के लिए अलग महत्व है, ईद का महत्व बच्चों के जीवन में अलग है, बड़ों के लिए अलग है। छोटे बच्चे इसलिए खुश हो जाते हैं ईद आने वाला होता है कि उन्हें ईदी मिलने वाली होती है, उनसे जो घर में उनसे जो बड़े हैं सदस्य वो उन्हें ईदी देते हैं, तो छोटे बच्चे इसलिए खुश होते हैं। बड़े बच्चे, बड़े लोग जिन्हें अपने परिवार की जिम्मेदारी देखनी होती है वो ईद के मौके पर ही, मतलब ईद का त्योहार है इसलिए घर के लोगों को नए कपड़े दिलवाते हैं।
ठीक है, नए सामान लेके आते हैं। तो इस तरह से हर एक त्यौहार, चाहे वो होली हो, चाहे दीपावली हो, चाहे दशहरा हो, चाहे रक्षाबंधन, कोई भी त्यौहार हो, ये एक तरीके से सकारात्मक दृष्टिकोण को जन्म देता है, लोगों के अंदर पॉजिटिविटी आती है। जैसे अभी रिसेंट का ही एग्जांपल हम देखेंगे कि ये कोरोना का काल चल रहा है, सब जगह थोड़ी बहुत डिप्रेशन, थोड़ा बहुत अवसाद सबके ही जीवन में आ गया है। लोग अपने तरीके से आ जा नहीं पा रहे हैं, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, दिन भर घर में ही वो बंद हैं, या जो बड़े लोग हैं वो भी ऑफिस जा नहीं पा रहे हैं, घर से ही काम कर रहे हैं। तो ऐसे अवसाद के समय में भी जब दीपावली का त्यौहार आया या गणेश उत्सव का त्यौहार आया, भले हम दीपावली में बाहर नहीं गए, दीपावली का जो त्यौहार था हमने बाहर अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट नहीं किया या फिर बाहर जाके हमने फुलझड़ियां नहीं चलाई, लेकिन फिर भी घर में हमने अलग-अलग तरह के डिश बनाए, अलग-अलग तरह के व्यंजन बनाए, उसकी फोटो हमने लोगों के साथ शेयर की, आपस में डिस्कस किया, हमने ये बनाया, तुमने बनाया क्या, फिर मतलब उस तरह से भी बातें हुई। तो ये भी जो ये कोरोना का भी समय चल रहा है, ये जो कोरोना महा का महामारी का समय चल रहा है, उसमें भी एक तरह की पॉजिटिविटी इस तरह के त्यौहार ले आते हैं। तो अगर प्रश्न ऐसा पूछा जाता कि हमारे जीवन में पर्वों का महत्व, इस विषय पर अपने विचार लिखिए, तो उसमें हम ये लिख सकते थे कि पर्व की वजह से लोगों के जीवन में ऊर्जा का संचार होता है, व्यक्तियों के, सभी व्यक्ति के अंदर सकारात्मक दृष्टिकोण का जन्म होता है, लोग इसे हर्ष उल्लास के साथ मनाते हैं, ठीक है, इस तरह का उसमें पॉइंट लिखा जा सकता था। अगर जैसे कि मैंने यहाँ पे प्रश्न पूछा है कि भारतीय पर्व विविधता में एकता का प्रतीक है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। भारतीय पर्व विविधता में एकता का प्रतीक है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, ठीक है, इसका प्रतीक है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो इसमें आप ऐसे लिख सकते हो कि क्योंकि जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत देश में अलग-अलग तरह के लोग होते हैं, अलग धर्म के, अलग समुदाय के, अलग जाति के, ठीक है, अलग-अलग प्रांत के लोग एक जगह पर हो जाते हैं। जैसे अब मुंबई का अगर हम एग्जाम्पल लेंगे तो मुंबई में नॉर्थ के लोग भी हैं, साउथ के लोग भी हैं, ठीक है, गुजरात के भी लोग हैं। तो ऐसे ही भारत में अलग-अलग प्रदेश में बहुत सारे धर्म के लोग, पूरे भारत में ही अलग-अलग धर्म के लोग, अलग-अलग समुदाय के लोग रहते हैं। इन सब के अपने अलग-अलग त्यौहार हैं। जैसे कि अपने अभी हमने इस पैराग्राफ में पढ़ा कि धार्मिक त्यौहार अलग-अलग है, होली है, दीपावली है, दशहरा है, ईद है, क्रिसमस है, ऐसे अलग-अलग धर्म के त्यौहार हैं। फिर उसके बाद सांस्कृतिक त्यौहार अलग-अलग हैं। इतने सारे त्यौहार होने के बावजूद, इतने सारे लोगों की अलग-अलग विचारधाराएं होने के बावजूद सभी लोग एक साथ मिलकर वह त्यौहार सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। जैसे चाहे दीपावली हो चाहे क्रिसमस हो, दीपावली में हम बाती जलाते हैं, क्रिसमस में हम मोमबत्ती कैंडल जलाते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं, लेकिन दोनों का जो मेन एम है वो क्या है, उजाला फैलाना है, ठीक है, उजाला लेकर आना है। तो वैसे ही चाहे जो भी त्यौहार हो, चाहे ईद हो चाहे गणपति हो, हम सारे ही भारतीय दोनों में सेलिब्रेट करते हैं, चाहे वो कोई भी एरिया हो, चाहे जहाँ पे मुस्लिम बहुल एरिया हो, वहाँ पर भी गणपति उत्सव मनाया जाता है। जहाँ पर हिंदू बहुल एरिया वहाँ पे भी लोग ईद सेलिब्रेट करते हैं। तो भारत में कोई भी ऐसा नहीं है जो अलग अलग त्यौहार होने की वजह से कटा हो। सभी लोग एक साथ आकर, सामने आकर त्यौहार सेलिब्रेट करते हैं। इसमें भी जब हम राष्ट्रीय पर्व को मनाते हैं, जब राष्ट्रीय पर्व मनाते हैं, जैसे गणतंत्र दिवस हुआ, स्वतंत्रता दिवस हुआ या शहीद दिवस हुआ, इसमें तो किसी भी धर्म संप्रदाय कैसे भी लोग रहें, सबका ऐसे पर्व को मनाने का तरीका एक होता है। तो इस तरह के कुछ जो भी आपको सही लगता है, ये मैंने एक ओवरऑल आइडिया दिया है। आपको स्वमत में ऐसे कुछ भी पॉइंट्स जो आपके हिसाब से आपको लगता है ये होना चाहिए, वो आप स्वमत में लिख सकते हो। तो ये दो अंक का स्वमत हुआ। भारतीय पर्व विविधता में एकता का प्रतीक है, इस विषय पर आपको अपने विचार लिखने थे, तो आप ऐसा ही विचार लिख सकते हैं। मतलब आपको ये बताना है कि भारतीय पर्व की वजह से लोगों में एकता बनी हुई है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो इस तरह का आपका ये पैराग्राफ हो सकता है। इसके बाद जब भी हम गद्य विभाग लिखते हैं, इनफैक्ट पद्य विभाग के भी कुछ पॉइंट्स इसमें आ सकते हैं। जब भी हम गद्य विभाग लिखते हैं, गद्य विभाग के जो प्रश्न होते हैं वो सॉल्व करते हैं, तो उसमें कुछ ध्यान देने योग्य मुद्दे होते हैं, उनके ऊपर मैं डिस्कस करना चाहूंगी। पहला होता है कि संजाल या आकृति पेन से ही बनाएं, पेंसिल का उपयोग ना करें। ऐसा हमें निर्देश दिया होता है, हमें इन द सेंस जो एग्जामिनर है उन्हें ऐसा निर्देश दिया होता है कि बच्चों ने पेन से ही आकृति बनाई है, उसे ही सही माना जाए। अगर पेंसिल से बनाया गया है तो ओवरऑल मतलब टोटल में मार्क्स हर एक क्वेश्चन के लिए नहीं, लेकिन टोटल में उनका अंक काटा जा सकता है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, संजाल या आकृति पेन से ही बनाना है, उसमें पेंसिल का उपयोग नहीं करना है, ठीक है। संजाल या आकृति पेन से बनाना है, पेंसिल का उपयोग नहीं करना है। उसके बाद दूसरा है, संजाल के प्रश्नों में मुद्दे पूछे जाने पर केवल एक या दो शब्द ही लिखें, पूरा वाक्य ना लिखें। जहां पर केवल नाम पूछा जा रहा है या कोई मुद्दा पूछा जा रहा है, जैसे अभी हमारे लास्ट जो हमने लास्ट पैराग्राफ लिया उसमें सांस्कृतिक त्योहार के नाम पूछे जा रहे हैं, तो सिर्फ उसके नाम लिखने हैं, पूरा पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है। अगर मुद्दे पूछे जाने पर, नाम पूछे जाने पर आप पूरा वाक्य लिखते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि जो विद्यार्थी है उसे प्रश्न नहीं समझ में आया है, उसने शब्द देखकर पूरा वाक्य लिखा है और इसलिए उसके अंक काट दिए जाते हैं, उसको अंक पूरे नहीं मिलते हैं। गद्यांश में से शब्द देखकर लिखते समय मात्रा या वर्तनी का पूरा ध्यान दें, अन्यथा अंक कट सकते हैं।
जैसे कि मैंने पहले भी बताया, जब आपको आधा वाक्य दिया होता है और आधा वाक्य आपको पैसेज में से देखकर लिखना होता है, उस समय भी अगर आप शब्द लिखने में या वाक्य पूरा लिखते समय कुछ गलती करते हैं तो आपका उसमें अंक कट जाता है। वहां पर आप ऐसी उम्मीद भी नहीं कर सकते हो कि एग्जामिनर बड़ा दरिया दिल होगा और आपका हाफ मार्क्स भी देगा, क्योंकि वो पूरा का पूरा पैरा, पूरा का पूरा सेंटेंस आपके पैराग्राफ में दिया है, उसे देखकर भी अगर आप गलत लिख रहे हैं तो उसमें आपको अंक नहीं मिलते हैं, पूरा अंक आपका कट जाता है। इसके बाद अभिव्यक्ति आशय अनुसार और विचार पूर्वक अपने शब्दों में व्यक्त करें। जो हम स्वमत के प्रश्न लिखते हैं, स्वमत का जो उत्तर लिखते हैं, ये आशय अनुसार होना चाहिए, मतलब जो पूछा गया है उससे रिलेटेड होना चाहिए। विचार पूर्वक अपने शब्दों में लिखिए, मतलब आपको पैसेज में से देखकर नहीं लिखना है। जो प्रश्न दिया गया है उसे पढ़ने के बाद आपके मन में जो विचार उठते हैं उसके बारे में आपको लिखना है, ना कि पैसेज में जो दिया गया है उसकी जानकारी लेनी है, उसकी जानकारी लिखनी है। ये हो सकता है कि पैसेज में से कुछ वर्ड आप ले सकते हो, कोई शब्द आप ले सकते हो जिसको अपने उत्तर में वो शब्दों का उपयोग कर सकते हो। आपको मात्रा या वर्तनी का नहीं ख्याल है तो आप वो शब्द उठा के लिख सकते हो, लेकिन पूरा का पूरा पैसेज अगर आप देखकर लिखते हो तो स्वमत के लिए आपको उत्तर, आपको जो अंक है वो नहीं मिलता है, आपका उत्तर गलत माना जाता है। ठीक है, तो अभिव्यक्ति आशय अनुसार और विचार पूर्वक अपने शब्दों में व्यक्त करें। ओके, ये कुछ मुद्दे हैं जो हमें ध्यान देने होते हैं जब हम गद्य विभाग के प्रश्न को सॉल्व कर रहे होते हैं या हल कर रहे होते हैं। इसके बाद पद्य विभाग की ओर हम बढ़ेंगे। पद्य विभाग के लिए क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, कौन-कौन से घटक होते हैं, कितने अंक डिसाइड होते हैं, ये सारी चीजें देखेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पद्य विभाग कुल 12 अंक के लिए पूछा जाता है, तो इन 12 अंकों के लिए हमें ज्यादा से ज्यादा 20 मिनट का समय लगाना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम। इससे ज्यादा समय हमें पद्य विभाग के उत्तर लिखने के लिए नहीं लगने चाहिए। इस तरह से अगर आप टाइम मैनेजमेंट भी लेकर चलेंगे तो आपका पेपर 2 घंटे 50 मिनट में बड़े आराम से हो जाता है। जैसे हमने गद्य विभाग में देखा था, कुछ पार्ट निष्कासित किए गए थे या रिमूव किए गए थे जिन्हें कह सकते हैं। इस साल के लिए, इस एकेडमिक ईयर के लिए 2020-2021 के लिए कोरोना महामारी के चलते कुछ पाठ जो निकाले गए हैं, वैसे ही पद्य विभाग में से भी कुछ कविताएं हटाई गई हैं। इनमें से 2 कविताएं हटाई गई हैं, एक है कृषक गान और दूसरी है अपनी गंध नहीं बेचूंगा। अब ये दोनों कविताएं हमारे पद्य विभाग के सिलेबस में नहीं हैं।
विभाग दो, पद विभाग जो कि बारह अंकों के लिए होता है, इसमें दो पठित पद्यांश आते हैं और हर एक पद्यांश छह छह अंक का होता है। मतलब एक पद्यांश के लिए छह अंक, दूसरे पद्यांश के लिए छह अंक। ये दोनों ही पठित होते हैं, मतलब आपकी जो कविता है दोनों ही आपकी टेक्स्ट बुक में से आएगी, बाहर से कविता नहीं पूछी जाती है। पठित पद्यांश के लिए प्रश्न ऐसे होते हैं, निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। ठीक है, प्रश्न दूसरे का आ, मतलब ये विभाग दो है तो इसलिए यहाँ पे प्रश्न दो लिखा होता है। पहला प्रश्न ऐसे आएगा, निम्नलिखित पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। और ऐसे ही दूसरा भी आएगा, क्योंकि दोनों ही पठित पद्यांश है इसलिए सेम ही होगा, पठित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियां कीजिए। दोनों ही प्रश्न छह छह अंकों के लिए होगा और इस तरह से आपका टोटल अंक कैसे हो जाएगा, बारह अंक का हो जाएगा। पद विभाग में भी हम घटक निहाय अंक वर्गीकरण देखेंगे, जैसे हमने गद्य विभाग में देखा था। गद्य विभाग में पठित गद्यांश के लिए आठ अंक था और चार घटक थे, अपठित गद्यांश के लिए चार अंक था और दो घटक थे। वैसे ही पद विभाग में भी छह अंक होते हैं और छह अंक के लिए तीन घटक पूछे जाते हैं। पहले घटक में संजाल और आकलन, इसमें दोनों साथ में ही होता है। संजाल भी पूछा जा सकता है या आकलन का प्रश्न भी पहले ही क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर वन में ही आकलन का भी प्रश्न डाला जा सकता है या फिर संजाल का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। फिर उसके बाद दूसरा होता है शब्द संपदा या व्याकरण। नॉर्मली जो पद विभाग होते हैं उसमें नॉर्मली जो व्याकरण के शब्द हो, व्याकरण जो होता है वो शब्दार्थ पर आधारित होता है। आइदर आपसे पूछ लिया जाता है कि समानार्थी शब्द लिखिए, या फिर ये भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित शब्दों के लिए पद्यांश में आए शब्दों के बारे में लिखिए, मतलब निम्नलिखित शब्दों के लिए पद्यांश में जो शब्द उपयोग किए गए हैं वो लिखिए। ठीक है, ऐसा भी पूछा जा सकता है। और तीसरा इसमें अभिव्यक्ति या स्वमत की जगह पर, मतलब जैसे गद्य विभाग में हमने देखा था अभिव्यक्ति होती है या स्वमत लिखना होता है दो अंक के लिए, वैसे ही यहाँ पे पद्य विभाग में अभिव्यक्ति या स्वमत की जगह पर सरल अर्थ पूछा जाता है। कोई चार पंक्तियां दी जाएंगी आपको, या ऐसे मेंशन किया जाएगा कि किन्हीं चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए, और इसके लिए आपको दो अंक मिलते हैं। इस तरह से टोटल कुल आपके छह अंक हो जाते हैं। यहाँ पर क्या होता है, संजाल या आकलन का प्रश्न होगा, शब्द संपदा होगा और अभिव्यक्ति या स्वमत की जगह पे सरल अर्थ पूछा जाएगा। इस तरह आपका छह अंक हो जाता है। यहाँ पर मैंने एक पठित पद्यांश आपका, आपकी कविता एक ली है। यहाँ पे गिरिधर नागर लेसन नंबर सिक्स, वो कविता का एक छोटा सा अंश लिया है। इसके ऊपर मैंने प्रश्न पूछा है। ये आपकी पढ़ी हुई कविता है, मतलब आपका पठित पद्यांश है, तो मुझे उम्मीद है कि आपने ये पढ़ा होगा, इसलिए मैं उसे ना पढ़ते हुए डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर जाती हूँ। यहाँ पर मैंने जो पहला क्वेश्चन लिया है वो उचित जोड़ियां मिलाइए। मैंने इसमें कहा कि इसमें संजाल का भी प्रश्न पूछा जा सकता है या फिर डायरेक्ट आकलन का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। उचित जोड़ियां मिलाइए, ये पहला प्रश्न हुआ। इसमें आपको दो कॉलम दे दिया जाएगा और बीच में आपको उत्तर लिखना होता है। अब ये दो कॉलम में आपको क्या करना होता है, आंसुओं के जल से, आंसुओं के जल से इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा वो जोड़कर बीच में उत्तर में लिखना होता है। जैसे मैंने गद्यांश में भी बताया था कि आकलन के प्रश्न में तालिका पूर्ण कीजिए पूछा जाता है, ये उसी टाइप का क्वेश्चन है। इसमें आपको तालिका पूर्ण करनी होती है। यहाँ पे हाफ पार्ट है, यहाँ पर हाफ पार्ट है, लेकिन वो एक क्रम अनुसार नहीं है, ऊपर नीचे है, तो आपको वो सही करके लिखना होता है। तो आंसुओं के जल से, यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि आंसुओं के जल से क्या है, ये देखिए यहाँ पे लिखा है आंसुओं ने जल सींची सींची प्रेम बेल बोई। तो आंसुओं के जल से क्या किया, प्रेम की बेल सींची, ठीक है। जो पद्य का संजाल होता है या अपठित गद्यांश का जो संजाल होता है बहुत ही सिंपल होता है। पद्यांश का जो संजाल का प्रश्न होता है वो इसलिए संजाल का या पहला जो क्वेश्चन होता है आकलन वाला, वो इसलिए इजी रखा जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि पद्य एज कंपेयर टू गद्य थोड़ा डिफिकल्ट होता है। मतलब जो कविता होती है वो कहानी से थोड़ा समझने में कठिन होता है, इसके लिए नॉर्मली इस पर पूछे जाने वाले जो आकलन वाले प्रश्न होते हैं या संजाल वाले प्रश्न होते हैं वो थोड़े से सिंपल होते हैं, आसान होते हैं, ठीक है। डायरेक्ट आपको आंसर मिल जाता है। फिर यहाँ पे देखिए दूसरा दूसरा दिया है कुल की मर्यादा। कुल की मर्यादा के लिए यहाँ पे क्या दिया है, छाड़ दई कुल की कानी, ठीक है। छाड़ दई, छाड़ दी मतलब छोड़ दी, कुल की मर्यादा क्या हुआ, छोड़ दी। फिर तीसरा है प्रेम बेल। प्रेम बेल के लिए क्या है, अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई। प्रेम बेल के लिए क्या है, आनंद फल। फिर संत संगति के कारण, संत संगति के कारण क्या हुआ, संतन ढिग बैठी बैठी लोक लाज खोई। संतों के पास बैठे बैठे लोक लाज खो दी। तो संत संगति के कारण क्या हुआ, लोक लाज खोई। तो इस तरह से आपको यहाँ पे आंसर मैच करके लिखना होता है। एक कॉलम में जो फर्स्ट पार्ट दिया होता है उसका सेकंड पार्ट दूसरे कॉलम में होता है, लेकिन क्रमानुसार नहीं होता है, वो आपको जोड़कर लिखना होता है। बहुत ही सिंपल होता है, दो अंक के लिए पूछा जा सकता है। इसके अलावा आपको संजाल के भी प्रश्न इसमें पूछे जा सकते हैं, जोड़ियां मिलाइए इस तरह का भी प्रश्न पूछा जा सकता है, या फिर संबंध बताइए इस तरह का भी प्रश्न इसमें पूछा जा सकता है। इसके बाद दूसरा टाइप का क्वेश्चन देखते हैं हम, सेम पैसेज में से, सेम जो पठित पद्यांश है उसमें से ही दूसरे टाइप का दूसरा क्वेश्चन। निम्नलिखित शब्दों के लिए पद्यांश में आए शब्द लिखिए। ये शब्द संपदा का व्याकरण वाला क्वेश्चन है, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों के लिए पद्यांश में आए शब्द लिखिए। ओके, यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, इन चारों शब्दों के लिए पद्यांश में किन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, किन शब्दों का उपयोग किया गया है, वो आपको लिखना है। जैसे निकट, निकट के लिए यहाँ पे कौन सा वर्ड है, अभी मैंने जस्ट बताया था एक्चुअली। संतन ढिग बैठी बैठी, ढिग मतलब पास, समीप, संतों के पास बैठे बैठे मीरा ने लोकलाज खो दिया है, ठीक है। तो संतन ढिग, ढिग का अर्थ क्या हुआ? निकट या समीप। यहाँ पे निकट दिया गया है, समीप भी, समीप भी पूछा जा सकता है, नजदीक भी पूछा जा सकता है, पास भी पूछा जा सकता है। इन सब के लिए कौन सा एक वर्ड होगा पैसेज में से? ढिग, ठीक है। फिर वैसे ही मर्यादा के लिए कौन सा शब्द होगा, जिसके के लिए कौन सा शब्द होगा, या फिर घराना के लिए कौन सा सा शब्द है जो पद्यांश में आया है। घराना के लिए कौन सा शब्द आया है यहाँ पे? छाड़ देई कुल, कुल, कुल का अर्थ क्या हुआ? घराना, ठीक है। तो ऐसे ही ये बाकी के भी दो हैं, इजी हैं बहुत। तो ये आप, मैंने यहाँ पे सिर्फ प्रश्न इसलिए दिए हैं कि इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। इसके बाद इसमें भी सरल अर्थ पूछा जाता है, मतलब जैसे अभिव्यक्ति या स्वमत होता है उसकी जगह यहाँ पे सरल अर्थ होगा दो अंक के लिए। आइदर यहाँ पे आपको पंक्तियां दे दी जाती है या तो पंक्तियां लिख के दे दी जाती है, जैसे मेरे तो गिरधर गोपाल से लेकर लोक लाज खोई, यहाँ तक आपको पंक्तियां लिख के दी जाएगी और कहा जाएगा कि सरल अर्थ लिखिए, या फिर आपके ऊपर छोड़ दिया जाता है कभी-कभी कि किन्हीं चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए, या फिर मेंशन किया जाता है कि प्रथम चार या अंतिम चार। तो इस तरह से इन तीनों ही तरह से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। पहला या तो दिया, या तो आपको कविता की पंक्तियां दे दी गई रहेंगी और आपको बोला जाएगा अर्थ लिखिए, या फिर प्रथम चार या अंतिम चार ऐसे बोल दिया जाएगा, या फिर आप पर ही छोड़ दिया जाएगा कि आप किन्हीं चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए। तो वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कौन सी चार पंक्तियों का अर्थ लिखते हो। यहाँ पर जैसे मैंने क्वेश्चन में दिया है, उपयुक्त पद्यांश में से प्रथम चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए। प्रथम चार पंक्तियां, तो ये प्रथम चार पंक्तियां हैं, इनका आपको अर्थ लिखना है। सरल अर्थ लिखना है मतलब यहाँ पर पहले क्वेश्चन आता था भावार्थ लिखिए। जब हम भावार्थ लिखते थे तो हमें बताना पड़ता था किस पर्सपेक्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया है, मतलब आपको रचना का भी नाम लिखना होता था, रचनाकार का भी नाम लिखना होता था, और उसके बाद उसका अर्थ लिखने की शुरुआत करनी होती थी। सरल अर्थ में आप डायरेक्ट लिख सकते हो कि प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से मीराबाई ने, या प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से मीराबाई का प्रेम कृष्ण, श्री कृष्ण के प्रति व्यक्त होता है, ठीक है। इस तरह से स्टार्ट करके आप अपना जो आंसर है उसकी शुरुआत कर सकते हैं। ये हुआ पहला, मैंने एक कविता ली थी यहाँ पे गिरिधर नागर वाली। इसके बाद यहाँ पर मैंने एक दूसरी कविता ली है, ये भारत महिमा की कविता, भारत महिमा कविता है, आपका फर्स्ट लेसन जो है उसमें से है। इसमें भी मैंने कुछ प्रश्न पूछने का प्रयास किया कि इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, ऐसे प्रश्न आएंगे कोई जरूरी नहीं है, मैंने सिर्फ पॉसिबिलिटी बताई है कि किस किस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो मैंने वही प्रश्न चूज किए हैं जो नॉर्मली डिफिकल्ट मालूम पड़ते हैं, मतलब बच्चों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट जाता है और डायरेक्ट क्वेश्चन देख के समझ में नहीं आता है, वैसे ही प्रश्नों का मैंने उपयोग किया गया है जिससे अगर ऐसे प्रश्न एग्जाम में आए तो आपसे गलती ना हो।
यहाँ पे दिया है पद्यांश में प्रयुक्त इन शब्दों से सहसंबंध दर्शाने वाले शब्द लिखिए। मतलब पद्यांश में ये सारे शब्द आए हैं, हिमालय हुआ, किरण हुआ, विमल या फिर कोमल, ये सारे ही शब्द, विमल ये रहा, कोमल ये रहा, ये सारे ही शब्द जो हैं ये पद्यांश में आए हुए हैं। हमारा प्रश्न है पद्यांश में प्रयुक्त इन शब्दों से सहसंबंध दर्शाने वाले, सहसंबंध मतलब उनसे कोई रिलेशन बताने वाले शब्द लिखिए। तो यहाँ पर जैसे यहाँ पे दिया गया है हिमालय के आँगन में, हिमालय का किससे संबंध दर्शाया जा रहा है? आँगन से, ठीक है। किरणों का किससे दर्शाया जा रहा है? किरणों का दे उपहार, किरणों का संबंध किससे दर्शाया जा रहा है? उपहार से। तो इसके आंसर में ऐसे आएगा, हिमालय का सहसंबंध दर्शाने वाला शब्द आँगन हुआ, किरण का सहसंबंध दर्शाने वाला शब्द उपहार हुआ, विमल के लिए वाणी और कोमल के लिए कमल, ठीक है। इस तरह से आपके ये प्रश्न हो सकते हैं, ये ऐसे प्रश्न आ सकते हैं और उनका उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। इजी होता है, सिर्फ प्रश्नों का टाइप अलग-अलग है, इसलिए कई बार आपको ऐसा लगता है कि कुछ नया पूछा गया है, लेकिन आप एक या दो बार आप प्रश्न पढ़ते हो तो भी आप उसके उत्तर लिख सकते हो। फिर यहाँ पर भी मैंने आकलन के लिए या जो सब शब्द संपदा वाला जो क्वेश्चन है उसके लिए जो प्रश्न डाला है वो ऐसे है, उपयुक्त पद्यांश पर आधारित ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर निम्न शब्द हों, ठीक है। ऐसा प्रश्न तैयार करना है जिसके उत्तर निम्न शब्द हों, इस तरह का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर दो शब्द दिए जाएँगे, जैसे आपने गद्य में देखा था वैसे यहाँ पर भी होगा, दो शब्द दिए जाएँगे और उसके ऊपर आपको प्रश्न तैयार करना होगा। आइदर ऐसे जो पहला प्रश्न पूछा गया है वैसे पूछा जा सकता है, या जैसे दूसरा प्रश्न पूछा गया है वैसे पूछा जा सकता है, किसी भी तरह का प्रश्न इसमें पूछा जा सकता है। फिर शब्द संपदा के लिए भी ऐसे हो सकता है कि कुछ शब्द दे दिए जाएँगे, उनका अर्थ आपसे पूछा जाएगा कि इसका क्या अर्थ है, समानार्थी शब्द लिखिए। जैसे यहाँ पे विश्व है तो विश्व का समानार्थी शब्द आपको लिखना होगा, ठीक है। उषा है तो उषा का समानार्थी शब्द आपको लिखना होगा। ऐसे भी प्रश्न सब सम, शब्द संपदा के लिए ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और फिर लास्ट में हमारा सरल अर्थ आता है, उपयुक्त पद्यांश में से किन्हीं चार पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। कोई भी चार पंक्ति आप लीजिए जो आपको इजी लगती है और उसके ऊपर आपको भावार्थ लिखना होता है। चाहे भावार्थ लिखना लिखा हो, चाहे सरल अर्थ लिखना लिखा हो, अगर आप पहली पंक्ति में ऐसा लिखते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियों के माध्यम से रचनाकार ने, रचनाकार का नाम अगर नहीं पता है, कवि है या कवित्री है या आपको नहीं याद है, तो आप नॉर्मली रचनाकार लिख सकते हैं। रचनाकार ने यह बताने का प्रयास किया है, मतलब जो भी पॉइंट्स हैं, फिर उसके बाद आप, आप अपने आंसर की शुरुआत कर सकते हैं। तो वो अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है, और थोड़ा इम्प्रेसिव लगता है आंसर।
जब भी आप पद्य विभाग के प्रश्न सॉल्व करते हो तो कुछ ऐसे निर्देश हैं जिन पर आपका काम करना बहुत जरूरी है। जैसे कि हमने पहले देखा, पद्य विभाग कुल है डाउट फॉर श्योर आपके कम से कम आठ अंक और ज्यादा से ज्यादा बारह अंक मिल सकते हैं। कम से कम आठ अंक उन लोगों के लिए है जिनको ऐसा लगता है कि उनकी हिंदी या मराठी अच्छी नहीं है। ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बोलते हैं कि मुझे हिंदी और मराठी लिखने में प्रॉब्लम है, कई बार वो लैंग्वेज बैरियर होता है, ठीक है। तो उसमें वैसे बच्चे भी बारह अंक में आठ अंक कैसे ला सकते हैं, उसके लिए कुछ मैंने यहाँ पे निर्देश दिए हैं। अगर आप वो फॉलो करते हो तो जिस जो बच्चा कमजोर है वो आठ अंक ला सकता है और जो बच्चे अच्छा आंसर लिखते हैं वो पूरा बारह का बारह अंक ला सकते हैं। तो निर्देश कुछ इस तरह से है। कोई भी पद्य हुआ, कोई भी कविता हुई तो उसका जो जान होता है वो शब्दार्थ होता है, ठीक है। शब्दार्थ अगर आपको किसी भी कविता का शब्दार्थ पता है तो आप संजाल का प्रश्न भी आराम से कर सकते हो। फिर उसके साथ ही साथ आप जो व्याकरण का प्रश्न है जिसमें नॉर्मली समानार्थी शब्द पूछा जाता है या फिर ऐसे शब्द जिनका प्रयोग पद्यांश में किया गया है उसका वो शब्द लिखिए वो पूछा जाता है, उन दोनों में ही शब्दार्थ अगर आपको पता है तो वो काम कर जाता है। फिर दूसरा है रचनाकार का नाम। आपको रचनाकार का नाम पता होना चाहिए। छह कविता ही केवल आपकी हैं, आपको उन छहों का इसमें से जो सार है, सेकंड ऑप्शन है सार और सेकंड ऑप्शन, ठीक है। ये चीजें ऐसी हैं जो अगर कोई बच्चा जिसकी हिंदी अच्छी नहीं है, कोई भी विद्यार्थी जिसे ऐसा लगता है कि उसकी हिंदी इतनी स्ट्रांग नहीं है, हिंदी या मराठी, तो वो उन बच्चों के लिए भी रचनाकार का नाम और सार बहुत मायने रखता है। और जो बच्चे डेढ़ अंक ले आ रहे हैं, अगर उन्हें दो अंक लाना है, दो में दो सौमत वाला प्रश्न है और उसमें दो में दो अंक लेके आना है, तो उनके लिए भी रचनाकार का नाम और सार बहुत मायने है। देखते हैं कैसे। अगर किसी व्यक्ति, किसी बच्चे को आंसर नहीं पता है और उसने सौमत का, सौमत की जगह जो सरल अर्थ, सरल अर्थ वाला जो प्रश्न पूछा जाता है, अगर उस बच्चे को कविता का अर्थ नहीं पता है तो वो मतलब पूरा जो पंक्ति दी गई है उसका पूरा वर्ड टू वर्ड उसका अर्थ नहीं पता है, वैसा बच्चा अगर रचनाकार का नाम लिख दे और एक लाइन में सिर्फ कविता का सार लिख दे तो भी उसे एक अंक।
बहुत स्ट्रिक्ट है तो भी आधा अंक मिल जाता है, ठीक है। तो रचनाकार का नाम और सार, कुछ भी नहीं आता हो तो भी आप रचनाकार का नाम लिखिए और एक लाइन में आपको सार तैयार करना होगा वो लिखिए, तो आपको इसमें एक अंक मिल ही जाएगा, जो सरल अर्थ दो अंक का होता है, जहाँ पे नॉर्मली मार्क्स कटते हैं, ठीक है। अब जो अच्छा बच्चा है, जो स्कॉलर बच्चा है, जिसे कविता की पंक्तियों का अर्थ पता है, वैसा मतलब पूछते हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही तरह के बच्चों के लिए जरूरी है रचनाकार का नाम और सार लिखना। यहाँ पर मैंने कुछ एक तरीका बताया है जिस तरह से आप अपना नोट्स तैयार कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, आप अपनी नोटबुक में ऐसे ही छह कविताओं का नाम लिखेंगे सबसे पहले, फिर उन अलग-अलग जो कविताओं का नाम है, यहाँ पे भारत महिमा है, गिरिधर नागर है, गजल है, बरसही जलद है, ये सारी जो कविताएं हैं इनके ऊपर आप रचनाकार का नाम लिखेंगे। जैसे भारत महिमा किसने लिखी है, जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी है। गिरिधर नागर की रचना किसने लिखी है, मीरा दास ने लिखी है। गजल माणिक वर्मा, बरसही जल जलद तुलसीदास जी ने। तो ऐसी ही आपको चारों कविता के रचनाकार का नाम लिखना होगा और इसके साथ ही एक एक लाइन का, एक या दो लाइन का आपको सार लिखकर तैयार करना होगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने सार दिया हुआ है, एक या दो पंक्ति का आप सार लिखिए। ऐसे केसेस में जब बच्चे को जो पंक्तियां दी गई हैं उन पंक्तियों का नहीं पता है, तो भी अगर वो रचनाकार और ये एक दो लाइन का सार लिख लेता है तो उसे एक अंक मिल सकता है। और जो बच्चे को पंक्तियों का अर्थ पता है, उसने सरल अर्थ लिखा है, उसके साथ ही अगर वो रचनाकार का नाम और सार लिख रहा है तो उसे दो अंक मिलते हैं। तो ये दोनों ही तरह के बच्चों के लिए उपयोगी है। यहाँ पे मैंने एक, एक सिर्फ छोटा सा ये आइडियल आंसर दिया है, आप इससे भी अच्छा लिख सकते हैं, या फिर अगर आपको ये ही लिखना है तो आप ये भी लिख सकते हैं, अंक चाहिए या कम से कम आठ अंक, मुश्किल नहीं है कुछ भी इसमें। छह ही कविता है, छह कविता के लिए आप रचनाकार का नाम तैयार कर लीजिए, रचनाकार का नाम जो है उसकी लिस्ट, ठीक है, वो आपको लिखना होगा। और साथ में ये जो एक या दो लाइन का जो सार दिया हुआ है ये कॉमन है, ठीक है। जैसे अब ये भारत महिमा का जो ये सार मैंने दिया है, रचनाकार की आकांक्षा है कि हमें सदैव अपने देश की सभ्यता और संस्कृति पर गर्व करना चाहिए, ठीक है। ये ना अगर भारत महिमा से कोई भी पंक्ति दी जाए, कोई भी चार पंक्ति दी जाए, तो उसमें का ये सार है ना, ये सेम रहने वाला है, ये चेंज नहीं होने वाला है। पंक्ति कोई भी रहे, कविता का सार, सार मतलब conclusion, conclusion of the poem, वो आपका सेम ही रहने वाला है, वो चेंज नहीं होने वाला है। तो ऐसी हर एक कविता के लिए जो सार है वो एक ही रहने वाला है। कोई भी पंक्ति आए, अगर आप उसमें सरल अर्थ आपको नहीं आ रहा है, ये मैं कब बोल रही हूँ, जब आपको सरल अर्थ नहीं आ रहा, लिखने ही नहीं आ रहा है, तो उस टाइम पे आप केवल रचनाकार का नाम और सार लिखते हो तो आपको आधा अंक तो मिल ही जाता है, जीरो मिलने से बेटर है आधा अंक, ठीक है ना, बूंद बूंद करके घड़ा भरता है। और अगर कोई बच्चा जो सरल अर्थ लिखा है, जिसे सरल अर्थ पता है, वो रचनाकार का नाम और सार लिखता है तो नो डाउट उसे दो में दो पूरे अंक मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको पद्य के विभाग के लिए यह तैयारी करके रखनी है कि आपको शब्दार्थ पते होने, शब्दार्थ पता होना चाहिए, जितने भी शब्द हैं उनके अर्थ। ऐसे नहीं कि आप नोट टेक्स्ट बुक में आपने लिख लिया है और आप जब पढ़ रहे हो तो बार-बार टेक्स्ट बुक देख रहे हो और उसके बाद आपको अर्थ याद आ रहा है। आपकी तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि टेक्स्ट बुक पे कुछ भी ना लिखा हो, लेकिन आप एक-एक पंक्ति पढ़ रहे हो तो भी आपको हर एक पंक्ति का अर्थ, हर एक पंक्ति में जो शब्द हैं उन हर एक शब्द का अर्थ क्या है वो समझ में आ रहा है, तो ही आपकी पूरी तैयारी है। अगर आप इतना भी कर लेते हो तो आपको बारह में से आठ अंक आराम से मिल जाते हैं और बारह में से बारह भी पूरे के पूरे अंक आपको मिल सकते हैं। तो यहाँ पर आज वैसे अब आपके भी चेहरे होगी ग्यारह में बारह अंक, ट्वेल्व आउट ऑफ ट्वेल्व अंक। इसके बाद जो होगा उसमें पठन लेंगे और अगर पॉसिबल हुआ कोशिश करेंगे व्याकरण की भी शुरुआत हम उसमें कर दें, क्योंकि व्याकरण के लिए भी एक लेक्चर कम पड़ेगा। तो हम मिलते हैं अपने अगले सेशन में जो कि है ट्वेंटी फर्स्ट को, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को। धन्यवाद।